आज हम देखेंगे KCL क्या होता है KCL का full form होता है किर्चोप current loop जैसे कि नाम से पता दलते हैं हम current के बारे में जानेंगे जैसे कि example के लिए लेते हैं हमारे पास एक node है node के उपर 3-4 current आ रहे हैं 3-4 current जा रहे हैं मतलब जो current आते हैं उसको हम बोलते है incoming current और जो current जाते हैं उसको हम बोलते है outgoing current मतलब हम KCL में क्या बोल सकते है total incoming current is equal to total outgoing current मतलब जोज़े कि I1, I2, I3 incoming current है I4, I5, I6 outgoing current है तो हम लोग कैसे लिखते हैं KCL को I1 plus I2 plus I3 minus I4 minus I5 minus I6 equal to 0 जो incoming current रहेगा उसको हम positive के साथ लिखेंगे जो outgoing current रहेगा उसको हम negative को साथ लिखेंगे और total current को हम क्या लिखेंगे equal to 0 KCL मतलब किट्चॉप current low जो कि हम लोग यूज़ करते हैं conservation of charge के लिए आज की वीडियो के लिए इतना है ऐसे ही interesting वीडियो लाते रहेंगे इसके लिए हमारे साथ जुड़े रहेंगे और हम मिलते हैं next वीडियो में